नमस्कार मैं आशुती वोरा और आप देख रहे हैं वीके नियूज देश में चारो ओर गणपती चतुर्ती की धूम चल रही है 19 सितंबर से 29 सितंबर तक पूरे देश में गणपती बपा आपने भकतों के घरों में विराज होंगे कई परिवार जान अपने घरों में गणपती भगवान की स्थापना करते हैं हाला कि हमारे देश में सबसे बड़ा गणपती चतुर्ती उत्सव महराश्र के City of Dreams मुंबई में किया जाता है यहां जगा जगा पर गणपती जी की प्रतिमा की स्थापना की जाती है वहीं गणपती चतुर्ती का महतसर्फ बॉलिवुट सेलिबिरिटीज में सबसे ज़ादा पॉपुलर बात है हर साल की तरह कई फिल्मी सितारों के घरों में भी गणपती जी के आने की तैयारियां शुरू हो जाती है और इस साल भी ये तैयारियां आरंब हो चुकी है हलाकि इसी बीच फिल्म आक्ट्रेस शिल्पा शेटी एक बार फिर चर्चा का विशे बनी हुई है बता दें कि शिल्पा शेटी अपने पती राज कुंद्रा संग अपने घर में गणपती बपा को लेकर आई है और उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वारल हो रहा है इस वीडियो में आप साफ देख सकते हैं कि फिल्म आक्ट्रेस शिल्पा शेटी अपने छोटे से गणपती बपा के साथ बेहत खुश नजर आ रही है लेकिन शिल्पा शेटी के संग नजर आए उनके पती राज कुंद्रा एक बार फिर सुर्खियों में बन गए है वजह उनका ये वीडियो जिसके चलते वे बुरी तरह से ट्रोल हो रहे है दरसल हर बार की तरह इस बार भी राज कुंद्रा कैमरे से अपना चहरा छुपाते हुए दिखाई पड़ रहे है इस वीडियो में आप साफ देख सकते हैं कि मास्क और टोपी से राज कुंद्रा ने अपना चहरा ढख रखा है और उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है जिसके चलते उन्हें एक बार फिर ट्रोलिंग का सामना करना पड़ रहा है सोशल मीडिया पर ये वीडियो देख कई यूजर्स राज कुंद्रा को खरीखोटी सुनाने लग गए है किसी एक यूजर्ण ने उन्हें ट्रोल करते हुई लिखा बपा को लेने आया तब भी मूँ चुपा रहा है वहीं ये करने यूजर्ण ने शिल्पाशेटी से सवाल करते हुई लिखा ये राज कुंद्रा हर बार अपना चेहरा क्यों चुपाते फिरते हैं बताने कि राज कुंद्रा का पबलिक प्लेस में चेहरा चुपाना कोई नई बात नहीं है दरसल शिल्पाशेटी के बिजनिसमैन पती राज कुंद्रा अशलील वीडियो मामले के बाद से ही चर्चा में बने रहते हैं जिसके कारण उन्हें अक्सर ट्रोलिंग का सामना करना ही पड़ता है वहीं अगर बात करें शिल्पाशेटी की तो बता दे कि गड़पती जी को घर लाने के बाद शिल्पा ने इंस्टा स्टोरी पर एक वीडियो शेयर किया जहां वे अपने घर पर गणेश जी की पूजा करते हुए नजर आई खबरों के अनुसर हर साल शिल्पा शेटी मुंबई के लालबाग गडपती से भगवान गणेश की एको फ्रेंडली मूर्ती घर लेकर आती है गड़ेश महतसफ बनाते बनाते इस बार शिल्पा का ये तेरवा साल होगा बतादे कि अक्ट्रिस करीब डेड़ से तीन दिन तक बपा की मूर्ती को अपने घर में रखती है विसरजन के दोरान पूरा शेटी और कुंद्रा परिवार एक साथ मिलकर पूजा अर्चना करता है इन दिनों आक्ट्रिस के घर में कई तरह के पकवान और मिठाईयां भी बनती हैं जिसका वो बपा को भोग लगाती है फिलाल अब इस पूरी ख़बर पर क्या है आपकी राए हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देश देश की बड़ी ख़बरों के लिए देखते रहें वीके न्यूज